हेलो दोस्तों वेलकम टू माई चैनल तो यहां पर देखिए देशी पिटोनिया अभी भी खिल रहा है मेरे गार्डन में तो प्लांट की काफी अच्छा है देखिए इसमें भी कलियां बनी हुई है यहां देखिए यह प्लांट छोटे से पॉर्ट में यह लगा हुआ यहां अच्छा हड़ी प्लांट है तो इसको भी जो है न आप अपने घार्डन जरूरेड करें सीड से इजली ग्रो हो जाता है कहीं भी आपको सेड़ इसके मिलते हैं तो आप लाएं आज मैं ऐसा प्लांट दिखाने वाले मेरे गार्डन का जो अपने आप ही ग्रो हो गया गार् प्लांट लाते हैं तो अधुरियों क्कौस ली आते हैं गार्ड एक घर में लाते ख़रापे हो जाते हैं तो बहुत प्लांट यह नहीं आपने पर्स ब्लांट उता है और उसी तरह इसकी पत्ति का शेप है और उसी के तरह यह एक संस्कुलेंट फेमली से विलाइब करता है यह बहुत है यह अधिया प्लांट है और इसको जो है ना कुछ लोग मैंने बहुत पहले वीडियो इसकाट डाला था तो काफी पसंद गया उस वीडियो को लोग ने तो कुछ लोग ने उसमें कमेंट करके बताया कि एक वेजटेवल है कुल्फा बोलते हैं इसको लेकिन मैंने देखा है कुल्फा प्लांट जो है तो वह अलग होता है उसकी पत्तियां बहुत बड़ी-बड़ी होती है और जो है तो हो सकता है कि वराइटी का फर्क हो जैसे कि यह देशी वराइटी हो और वो मैंने उनके पास देखा है वह फॉसका है लेकिन आप बताएं कि यह सही नाम है क्या इसका जो काफी लोगों नोश टाइम के पुल्फा ही बताया तो यह वेजटेवल प्लांट है वैसे तो अबने गार्डन में लगा सकते है जैसे कि फ्लाविंग प्लांट के तोर पे या हैंग प्लांट के तोर पे तो देखिए आप कि इतना खूबसूरत लग रहा इस तरह से जबी हैंग हो रहा है और बिल्कुल ग्रीन है यह तो यहां पर देखिए यह मैंने जो एक और दूसर प्लांट है यह भी अपने हाप से घ्रो हो गया है और यह देखिए यह सीड से बनने लगे हैं चोटे यह सीड से अपने आप ग्रो हो जाता है और यह यहां पी चोट चोटे फूल इसमें खिल रहे हैं यह देखिए और यह देखिए पर्सनेल इसके साथ पर्सलेन भी लगा करता है तो गर्मियों में ग्रो होता है बहुत अच्छे से जलता है कोई भी कियर इसकी नहीं करने पड़ती है जहां उग जाता है अपने आप चलता ही रहता है कोई खाद नहीं मांगता और पाने भी आप इसको एक टाइम दे सकते हैं बहुत अच्छे से चलेगा आप इसको या फिर फ्लावरिंग के तोर पर आप पने गार्डन में इसको रख सकते हैं फ्लावरीं प्लान्ट के तोर पे बहुत ही प्लांट एस उसमें पहले मेने इसका वीडियो डाल था बहुत पहले तो उसमें काफी आप cheaper जा करा हैं यूद नियुक्त में इसको पर ख्लंप काफी एक इसमें लगा हुआ है तो काफी सारा ग्रोह हो रखा है मेरे गार्डन में यह है तो मैं सब को घ्राने में यूज लेती रहती हैं यह देखे इस तरह से चोटे-चोटे फुल कितने सारे लगे यह जाते हैं बहुत चोटे-चोटे पॉट में चल जाता है बहुत अच्छे से तो अगर इसके ख़खेंगे, तो आजड़ा सबस्केटार है बहुत आगा पिलों जिते तो आप खाने में यह सकतें तो här तो नहीं तोड़ोगे तब भी एक अच्छे से फैलता है तो इसको अपने गार्डन से बिल्कुल ना लेगा निकालें गास समझ के तो बिल्कुल ना निकालें क्योंकि यह आपके गार्डन में एक प्लांट की तोर पे आप इसको ग्रोव कर सकते हैं तो बस दोसे वीडियो च कर दो सकते हैं तो यहां यहां झालें गार्डन में भी उता हैं तो इसको अवाद ड्रूश।